सुप्रभात छात्रों, RCI education hub Bansur की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। विषय संस्कृतम और टॉपिक है हमारा व्यंजन संधि। व्यंजन संधि चल रही है बेटा, तो उसमें इष्टुत्व संधि हमने पढ़ ली। आज हम व्यंजन संधि का तीसरा नियम यानी कि तीसरा झलाम जस जसी, झलाम जस जसी यानी झल से परे, झल से परे, झलाम जस जसी, इसका अर्थ क्या है? झल से परे, झल से परे, झल से परे झस हो तो, झस हो तो, झल से परे झस हो तो झल को, झल को जस आदेश हो जाता है। ठीक है, झल से परे जस हो तो झल को क्या आदेश हो जाता है? जस आदेश हो जाता है। अब बेटा देखो, झल, जस और झस, झल जस एवं झस का, झल जस झस का स्पष्टीकरण, स्पष्टीकरण यानी कि इस झल में कौन कौन से वर्ण होते हैं, जस में कौन कौन से वर्ण होते हैं और झस में कौन कौन से वर्ण होते हैं। तो सबसे पहले आता है झल। सबसे पहले कौन सा आता है? झल। सबसे पहले आता है झल। पांचों वर्गों के, पांचों वर्गों के पहले दूसरे, पहले दूसरे तीसरे चौथे, पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण तथा श श श श श श श श है तथा श श श है।
बराबर कुल 24 वर्ण, वर्ण बराबर कुल 24 वर्ण। झल का अर्थ क्या है? पांचों वर्गों के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे वर्ण तथा श श श है बराबर कुल कितने वर्ण? 24 वर्ण। यानी कि झल प्रत्याहार में कितने वर्ण आते हैं? 24 वर्ण आते हैं। देखो पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचों वर्गों के पांचों वर्ग। सबसे पहले देखो वर्ग क, च, ट, त, प, ये क्या हो गए? पांच वर्ग हो गए। ठीक है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। ठीक है, क वर्ग का पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, यानी कि क, ख, ग, घ, क, ख, ग, घ। ठीक है, क, ख, ग, घ। और च वर्ग का च, छ, ज, झ। च वर्ग का च, छ, ज, झ। ट वर्ग का ट, ठ, ड, ढ। ठीक है, ट वर्ग का ट, ठ, ड, ढ। और त वर्ग का त, थ, द, ध। और प वर्ग का प, फ, ब और भ। ठीक है, यानी कि इन चारों वर्गों के चार चार वर्ण हो गए। कितने वर्ण हो गए? चार वर्ण हो गए। ये देखो 1 2 3 4। ठीक है, चार वर्ण बराबर चार वर्ण, चार वर्ण, और ये इधर भी कितने हो गए? चार वर्ण हो गए, और ये इधर भी चार वर्ण। ठीक है, और उसके बाद कौन से बताए थे? श श श है, श श श श और ये है। ये कितने हो गए? चार वर्ण। ठीक है, इस प्रकार से कितने वर्ण हो गए? 4 4 8, 4 3 12, 4 चौक 16, 4 5 20 और 4 छंगा 24। ये कितने वर्ण हो गए? 24 वर्ण हो गए। ठीक है, इस प्रकार से झल प्रत्याहार में कितने वर्ण हो गए? 24 वर्ण हो गए। उसके बाद आता है कौन सा? झस। उसके बाद कौन सा आता है? जस।
जस, जस प्रत्याहार प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण। इसमें कौन से वर्ण आते हैं? प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण, तीसरा वर्ण, प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण, प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण यानी कि इधर देखो, ये प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण, ये ऊपर लिख देती हूँ बेटा, ठीक है। प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण यानी कि क, च, ट, त, प। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ठीक है। प्रत्येक वर्ग का कौन सा वर्ण? तीसरा वर्ण। तीसरा वर्ण यानी कि ग, ज, ड, द और ब, ठीक है। इस प्रकार से कितने वर्ण हो गए? 5 वर्ण हो गए। कितने वर्ण हो गए? 5 वर्ण, ठीक है। 5 वर्ण हो गए ना। कितने वर्ण हो गए? 5 वर्ण। झल में तो कितने हो गए थे? 24 वर्ण हो गए। और इधर जस में, जस प्रत्याहार में कितने वर्ण हो गए? 5 वर्ण हो गए। अब आता है हमारा कौन सा? जस। झस कौन सा आता है? झस। झस प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण यानी कि 10 वर्ण। इसमें कितने वर्ण आते हैं? 10 वर्ण, ठीक है। अब देखो प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण कैसे? क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, क, च, ट, त, प, इन पांचों वर्गों का तीसरा और चौथा वर्ग। तीसरा और चौथा वर्ण कौन कौन से हो गए? तीसरा तो देखो ग, ज, ड, द और ब।
कौन कौन से हो गए? ग, ज, ड, द, ब। ये बेटा हलंत भी लगा लेना है इसको, ठीक है, ये हलंत भी लगेगा। ग, ज, ड, द, ब। ये तो कौन से वर्ण हो गए? यानी कि प्रत्येक वर्ग का तीसरा वर्ण हो गया। अब इन यानी कि क, च, ट, त, प, इन पांचों वर्गों के चौथा वर्ण और कौन कौन सा हो गया? घ, झ, ढ, ध, भ। कौन सा हो गया? घ, झ, ढ, ध, भ। इस प्रकार से यहाँ कितने हो गए? दो वर्ण हो गए। यहाँ कितने हो गए? दो वर्ण हो गए। यहाँ कितने हो गए? दो वर्ण हो गए। और यहाँ कितने हो गए? दो वर्ण हो गए, ठीक है। और यहाँ भी कितने हो गए? दो वर्ण हो गए। इस प्रकार से ये कुल हमारे कितने वर्ण हो गए हैं? 10 वर्ण हो गए, ठीक है। कितने वर्ण हो गए हैं? 10 वर्ण हो गए हैं। इस प्रकार से झलाम, जस और झस का स्पष्टीकरण, यानी कि झल प्रत्याहार में कितने वर्ण हुए? झल प्रत्याहार में 24 वर्ण हो गए थे और जस प्रत्याहार में 5 वर्ण हो गए और झस प्रत्याहार में कितने वर्ण हो गए? 10 वर्ण हो गए हैं, ठीक है। अब इसकी देखो साधारण रूप से परिभाषा और उसके उदाहरण। ये तो हमने आपको झलाम, जस और जसी इसका क्या बताया हमने? स्पष्टीकरण बताया, ठीक है। अब बेटा परिभाषा देखो, परिभाषा यदि वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, यदि वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे, यदि वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद, और चौथे वर्ण के बाद, वर्ण के बाद, यदि वर्ग के, वर्ग का मतलब बेटा आपको मालूम हो गया, यानी वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद किसी वर्ग का, किसी वर्ग यानी कोई भी, किसी वर्ग का, किसी भी वर्ग का चौथा वर्ण आए, किसी वर्ग का चौथा वर्ण आवे तो चौथा वर्ण आवे तो, किसी भी वर्ण का चौथा वर्ण आवे तो उसके पहले, दूसरे, तीसरे, पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के स्थान पर, चौथे वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का तीसरा वर्ण हो जाता है। उसी वर्ण का तीसरा, उसी वर्ण का तीसरा वर्ण हो जाता है। ठीक है बेटा, देखो एक बार फिर से रिवाइज करवा रही हूँ, परिभाषा को समझो। यदि वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद, वर्ग का अर्थ बेटा आप जानते हो कि वर्ग हमारे पांच वर्ग है, क, च, ट, त, प। ठीक है, यदि वर्ग के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे वर्ण के बाद किसी भी वर्ग का, किसी भी वर्ग का हो, ठीक है, किसी भी वर्ग का चौथा वर्ण आवे तो उसके, यानी कि जो पहला, दूसरे, तीसरे और चौथा वर्ण आ रहा है उस वर्ण के स्थान पर उसी वर्ण का, जैसे कि क वर्ग का पहला वर्ण आ गया क, तो उसी वर्ग का कौन सा आदेश हो जाएगा, तीसरा वर्ण आदेश हो जाएगा। जैसे कि क वर्ग का क आ गया तो वर्ग का क जो है अपने ही तीसरे वर्ण में बदल जाएगा, तो क वर्ग का तीसरा वर्ण क्या है, ग। ठीक है, अब देखो कुछ उदाहरणों के माध्यम से, यथा जैसे लभ प्लस ध, लभ प्लस ध। अब यहाँ पर बेटा ये देखो जो भय है, ये जो भय है ये वर्ग का कौन सा वर्ण है, चौथा वर्ण है। और उसके बाद त थ द, यानी कि वर्ग का कौन सा वर्ण आ रहा है, तीसरा वर्ण आ रहा है, तय वर्ग का तीसरा वर्ण आ रहा है, इसलिए ये जो भय है ये अपने कौन से वर्ण में बदल जाएगा, तीसरे वर्ण में। तो प फ ब भ, यानी कि इससे पहले तीसरे, ये देखो ये प वर्ग का है, प फ ब और भ। ठीक है, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब ये आया ना, यानी कि चौथे वर्ण के बाद अगर तीसरा वर्ण आए, ये तीसरा वर्ण है, इसलिए इस चौथे वर्ण को हम कौन किस में बदल देंगे, तीसरे में, यानी इस भय का हमने क्या कर दिया, ये वाला भय कर दिया। ठीक है, लभ प्लस ध का हमने ये कौन सा किस में बदल दिया, ब में बदल दिया, तो बराबर क्या हो जाएगा, लब्ध। क्या हो गया, लब्ध। ठीक है, दूसरा उदाहरण है, देखो बेटा, दो प्लस धा, दोघ प्लस धा, दोघ प्लस धा। अब बेटा देखो ये कौन सा वर्ण है? वर्ग का चौथा वर्ण, क ख ग घ, वर्ग का चौथा वर्ण है, ठीक है। अब चौथा वर्ण है, उसके आगे ये त थ द ध आ रहा है, तो यानी कि ये अपने कौन से में बदल जाएगा? तीसरे वर्ण में बदल जाएगा, यानी कि क ख ग घ। अब बेटा देखो ये घ चौथा वर्ण आ रहा है, इस चौथे वर्ण के बाद ये वर्ण आ रहा है, इसलिए ये अपने ही किस में बदल जाएगा? इस तीसरे वर्ण में बदल जाएगा, यानी कि ग में बदल जाएगा। अब इस घ की जगह हम क्या कर देंगे? ये वाला घ कर देंगे, ठीक है। इस प्रकार से हमारा संयुक्त पद बन जाएगा दोग्ध। क्या बन जाएगा? दोग्धा, सॉरी दोग्धा, ठीक है। इसके बाद तीसरा उदाहरण है, तीसरा उदाहरण है बुद्ध प्लस धी, बुद्ध प्लस धी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बुद्ध प्लस धी, यहाँ चौथा वर्ण है और यहाँ भी वर्ग का कौन सा वर्ण आ रहा है? चौथा वर्ण आ रहा है। ये देखो त थ द और ध, ये चौथा वर्ण है, ये चौथा वर्ण है, इसके आगे भी चौथा वर्ण आ रहा है, इसलिए इस ये जो चौथा वर्ण है अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा। तीसरे नंबर पर क्या है? ध, तो इस ध का क्या हो जाएगा? ये वाला ध हो जाएगा, ठीक है। और हमारा संयुक्त शब्द बन जाएगा बुद्धि। क्या हो जाएगा? बुद्धि। या तो इस प्रकार से लिख दो और या फिर इसको लिख दो बुद्धि, ऐसे क्या लिख दो? बुद्धि, ठीक है। और बेटा ये विसर्ग और लग जाएगा ना। उसके बाद है योध, योध प्लस धा, ठीक है, योध प्लस धा। अब ये चौथा वर्ण है और ये भी योध ध में चौथा वर्ण है और ये भी क्या है? चौथा वर्ण, जिस प्रकार से ये आया। अब ये चौथा वर्ण है तो अपने तीसरे वर्ण में यानी कि ये ध में बदल जाएगा और ये क्या बन जाएगा? योद्धा, योद्धा, इस प्रकार से, ठीक है बेटा। इस प्रकार से ये हमारी <clears throat> झलाम, जस और झसी वाले यानी कि इन वर्णों के बारे में भी हम जान गए और इसकी एक परिभाषा कंप्लीट हो गई है। और कल हम जसत्व संधि की दूसरी परिभाषा पढ़ाएंगे। आज इतना ही बहुत है, ठीक है। इसको अपनी नोटबुक में नोट करना है और अच्छे से याद करना है। इसके आगे कल पढ़ाएंगे। धन्यवाद।